नमस्कार मित्रों, मैं शिवम सुमन GS PARIVAR में आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत करता हूं। जो विद्यार्थी नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें तथा पुराने विद्यार्थी चैनल को अधिक से अधिक शेयर करें। आप यूट्यूब पर जाइए, GS PARIVAR को सर्च करिए, सब्सक्राइब बटन को दबाइए और बेल आइकन को प्रेस करिए। नई वीडियो आने पर आपको तुरंत तुरंत इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो इस SCIENCE सीरीज़ में आज हम विटामिन टॉपिक को कवर करेंगे। विटामिन से दो से तीन प्रश्न आने की प्रबल संभावना रहती है प्रत्येक एग्जाम में, तो आप सभी तैयार हो जाएं और अपने मित्रों को भी शामिल करें। तो इसी आशा और उम्मीद के साथ हम बढ़ते हैं इस टॉपिक में जिसमें हम विटामिन को कवर करेंगे। तो देखिए देखिएगा मित्रों, विटामिन की यदि हम बात करें, विटामिन का प्रमुख कार्य होता है रोगों से बचाव करना। विटामिन का प्रमुख कार्य क्या होता है? रोगों से बचाव करना। और विटामिन आपके दो प्रकार के होते हैं, एक होता है आपका जल में घुलनशील विटामिन और एक होता है आपका वसा में घुलनशील विटामिन। क्लियर हुआ? जल में घुलनशील विटामिन और वसा में घुलनशील विटामिन दो प्रकार के होते हैं आपके टाइप्स में। अब देखिए ज़रा, यदि आप किसी कीड़े को लोगे, कीड़ा के ई डी ए, यदि आप किसी कीड़ा को लोगे तो कीड़ा किस में घुस सकता है? सोचिए ज़रा, एक कांच का गिलास लीजिए जिसके अंदर पानी हो, उसमें आप कीड़ा डालिएगा, क्या वो घुल जाएगा? नहीं घुलेगा, अपितु वो सामान्यतः दिखाई देने लगेगा। तो हमको क्लियर हुआ, कीड़ा जल में नहीं घुलेगा। किस में नहीं घुलेगा? कीड़ा जल में नहीं घुलेगा। कीड़ा किस में घुलेगा? वसा में। और वो कीड़ा नहीं घुलेगा, विटामिन के घुलेगा, विटामिन ई घुलेगा, विटामिन डी और विटामिन ए। तो के ई डी ए ये विटामिन आपके किस में घुलते हैं? वसा में। तो बचे हुए विटामिन कौन से आपके? विटामिन बी और विटामिन सी, ये किस में घुलेंगे आपके? जल में। तो जल में घुलनशील विटामिन कौन से होते हैं? विटामिन बी और सी, जबकि वसा में घुलनशील विटामिन है आपके के, ई, डी और ए। क्लियर हुआ? देखिए जरा, यदि अब हम देखें वसा में घुलनशील विटामिन, तो वसा में घुलनशील विटामिन होता है आपका vitamin A, vitamin D, vitamin E और विटामिन के। रासायनिक नाम, स्रोत और कमी से प्रभाव, अक्सर यहाँ से आपके प्रश्न बनते हैं। विटामिन ए का रासायनिक नाम है आपका रेटिनोल, विटामिन डी का रासायनिक नाम है आपका कैल्सीफेरोल, ई का है कैल्सीफेरोल सॉरी अल्फा टोकोफेरोल और के का है फिलोक्विनोन। विटामिन ए का रासायनिक नाम आपका रेटिनोल होता है। इस रोग के होने पर आपको उन सभी पदार्थों को खाना चाहिए ताकि ये विटामिन आपके शरीर में पर्याप्त मात्रा में आ जाए।
यदि आपको विटामिन ए की कमी होती है तो आपको क्या आहार के रूप में लेना चाहिए? दूध, मक्खन, दही, अंडा, यकृत, मछली का तेल, पालक, ब्रोकली और गाजर और साथ में अखरोट। देखिए, ब्रोकली एक हरी गाजर, हरी गोभी होती है, जैसे साधारण गोभी होती है उसी प्रकार से एक हरी गोभी होती है जिसे हम ब्रोकली कहते हैं। क्लियर हुआ? प्रमुख रूप से देखा जाएगा तो गाजर मिलेगी आपको, और गाजर में भी कौन सी आपकी नारंगी गाजर। ये तो आपके स्रोत हुए। कमी से प्रभाव में यदि आप आओगे तो कार्निया, आंखों से संबंधित रोग है, त्वचा की कोशिकाओं का शल्की भवन, रतौंधी, वृद्धि का अवरुद्ध हो जाना और केरी मेसोटिया यानी जीरोफिथेल्मिया। तो प्रमुख रोग होते हैं आपके रतौंधी और जीरोफिथेल्मिया, जो विटामिन ए से संबंधित होते हैं, आंखों से संबंधित। ठीक है, रासायनिक नाम रेटिनोल है। विटामिन डी, डी का रासायनिक नाम होता है आपका कैल्सीफेरोल। स्रोत के रूप में आप मक्खन ले सकते हो, यकृत ले सकते हो, अंडे, सूर्य का प्रकाश, मछली और दूध। प्रमुख रहेंगे आपके सूर्य का प्रकाश और मछली। सूर्य का प्रकाश जो सुबह का समय होता है, आपने देखा होगा सुबह के समय सूर्य की लाल किरणें पड़ती है, वो वास्तव में पराबैंगनी किरणें होती है, अल्ट्रावायलेट किरणें। अल्ट्रावायलेट किरणें आपकी हानिकारक मानी जाती है त्वचा के लिए, क्योंकि त्वचा से संबंधित कैंसर अल्ट्रावायलेट किरणों के कारण ही होता है। लेकिन जो सुबह के समय आपकी अल्ट्रावायलेट किरणें आती है वो अति सूक्ष्म होती है और यही किरणें हमारी त्वचा पर आकर विटामिन डी को बनाने का या प्रमुख रूप से उनका योगदान देने का काम करती है। क्लियर हुआ? तो सूर्य का प्रकाश आपका प्रमुख रहेगा, कैल्सीफेरोल, विटामिन डी। ओस्टियोमलेशिया और रिकेट्स, ये दो रोग होते हैं आपके। वयस्क ओस्टियोमलेशिया जबकि बच्चों में होता है रिकेट्स, इसे ही हम सूखा रोग भी कहते हैं। हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती है। हड्डियाँ मानव शरीर में आपकी होती है दो सौ छः। याद रखिएगा पच्चीस वर्ष तक सभी हड्डियों का निर्माण हो जाता है। हड्डियों के निर्माण की प्रक्रिया अस्थि भवन कहलाती है। एक भ्रूण की हड्डियों की संख्या तीन सौ होती है, नवजात की दो सौ सत्तर होती है, जबकि वयस्क की दो सौ छः होती है। विटामिन ई, विटामिन ई का रासायनिक नाम होता है टोकोफेरोल, इसे हम अल्फा टोकोफेरोल भी कहते हैं। विटामिन ई के प्रमुख स्रोत रहेंगे आपके मूंगफली, तेल, गेहूं, सोयाबीन, अंडे की जर्दी। क्लियर हुआ? विटामिन ई में यदि प्रमुख रूप से देखा जाएगा तो आएंगे आपके सभी आहार, जितने भी आपके साबुत अनाज होते हैं सभी साबुत अनाज आ जाएंगे। ठीक है, कमी से रोग में देखोगे तो जननांग तथा पेशियाँ कमज़ोर होना हो जाना, जनन क्षमता में कमी आ जाना, बांझपन हो जाना या फिर पुरुषपन में कमी आ जाना, जननांग ग्रंथियों का पूर्णतः विकास न हो पाना, ये सभी समस्याएं होती है विटामिन ई की कमी से। विटामिन के रासायनिक नाम होता है आपका फिलोक्विनोन, विटामिन ए। अंडा, यकृत, दूध उत्पाद, हरी पत्तियां, सब्जियां, टमाटर, गोभी, सोयाबीन, अनार, ओलिव ऑयल और कैनोला, ये सभी इसके स्रोत रहेंगे। प्रमुख रूप से रहेगा आपका टमाटर। क्या रहेगा? टमाटर, विटामिन के। चोट लगने पर रुधिर का थक्का न जमना, अधिक रक्त का स्राव होना, यानी आपको विटामिन के आपकी शरीर में नहीं है तो आपको चोट लगेगी तो रक्त का थक्का नहीं बन पाएगा और रक्त आपका निकलता ही चला जाएगा। रक्त का थक्का के रूप में यदि विटामिन पूछा जाता है आपसे तो विटामिन के आएगा, कोशिका पूछी जाती है तो प्लेटलेट्स आएगी, ठीक है। और यदि आपसे पूछा जाता है प्रोटीन तो प्रोटीन आएगा आपका फाइब्रिनोजेन। याद रखें, रक्त का थक्का जमाने के लिए विटामिन के, कोशिका प्लेटलेट्स, जबकि अभी हमने आपको बताया था फाइब्रिनोजेन जो क्या एक प्रोटीन है। फाइब्रिनोजेन प्रोटीन रक्त के तरल भाग प्लाज्मा में उपस्थित होती है और इसी प्रोटीन के कारण प्लाज्मा प्रमुख योगदान देता है। यदि हम प्लाज्मा में से फाइब्रिनोजेन निकाल दें तो शेष भाग आपका सीरम बचता है और रक्त का थक्का नहीं बनता। यहाँ से क्लियर हुआ होगा, वसा में घुलनशील vitamin K E D A, vitamin A देखा, डी देखा, ई देखा और फिर हमने के देखा। अब हम देखते हैं जल में घुलनशील विटामिन। जल में घुलनशील विटामिन आपके दो ही मिलेंगे, एक तो मिलेगा आपको विटामिन बी और एक मिलेगा विटामिन सी। क्लियर हुआ? तो देखिए जरा, विटामिन बी की आपकी सीरीज चलती है B one, B two, B three, B five, B six, B seven, B twelve और बी नाइन, ये आपकी सीरीज चलती है। फिर आता है विटामिन सी। क्लियर हुआ? तो देखते हैं vitamin B one. B one का रासायनिक नाम होता है थायमिन, बी टू का राइबोफ्लेविन, बी थ्री का होता है नियासिन, बी फाइव का होता है आपका पेंटोथेनिक, बी सिक्स का होता है पायरिडॉक्सिन, इसमें आपका बी सेवन नेक्स्ट पेज पर है, बी सेवन होता है बायोटीन और बी नाइन होता है फोलिक अम्ल और बी ट्वेल्व होता है साइनोकोबालामिन। तो बी वन को यदि देखें तो स्रोत रहेंगे आपके अनाज, फलियां, सोयाबीन, दूध, इष्ट, अंडे, मांस। कमी से प्रभाव रहेंगे आपके बेरी बेरी रोग, विटामिन बी वन की कमी से होता है। बी टू राइबोफ्लेविन, पनीर, अंडा, ईस्ट, हरी पत्तेदार सब्जियां, मांस, यकृत, बीन्स, मेवा, टमाटर, मशरूम। कमी से रोग हो जाएंगे आपके क्लोसिस, त्वचा संबंधी रोग होता है, फटने लगती हैं एड़ियाँ। बी थ्री तो देखिएगा दूध, इष्ट, मछली, मांस, यकृत, अंडे, फलियां, हरे टमाटर, हरे मटर, दूध, मशरूम, मूंगफली, सेवा, पेलाग्रा, ये भी आपका उसी से संबंधित रोग है जो खाज खुजली होती है, दाद वगैरह हो जाना, pellagra B three. B five देखोगे पेंटोथेनिक, स्रोत रहेंगे आपके दूध, यकृत, दही, टमाटर, मूंगफली, गन्ना, ब्रोकली, मशरूम, सूरजमुखी के बीज और गोभी। कमी से रोग में आएंगे आपके वृद्धि में कमी हो जाना, बाल सफ़ेद होना, जनन क्षमता में कमी, अत्यधिक तनाव लेना, टेंशन लेना, ये सब चीज़ें। देखिएगा विटामिन बी फाइव से क्या झड़ते हैं, बाल झड़ने लगते हैं। विटामिन बी सिक्स पायरिडॉक्सिन, मछली, मांस, ईस्ट, यकृत, दूध, अनाज, आलू, पालक, गाजर, शकरकंद, केला। कमी से रोग क्या होता है, एनीमिया, इसी की कमी से रोग होता है। चर्म रोग होने लगते हैं, शरीर में ऐंठन आने लगती है, यानी कि हमको मसल से जो होती है, मसल से क्या होने लगती है, थकावट जैसी होने लगती है। क्लियर हुआ। बी बारह साइनोकोबालामिन, दूध, दुग्ध उत्पाद, मांस, मछली, अंडा, यकृत, रक्त क्षीणता, तंत्रिका तंत्र में गड़बड़ी। देखिए जरा, विटामिन बी बारह साइनोकोबालामिन रासायनिक नाम होता है और एकमात्र विटामिन जिसमें कोबाल्ट धातु पाई जाती है। कोबाल्ट धातु विटामिन बी बारह में पाई जाती है और इसी विटामिन को यदि आप जल में घोलते हो तो गुलाबी रंग देता है। जल में घोलने पर कौन सा विटामिन गुलाबी रंग देता है, तो आंसर होगा आपका विटामिन बी बारह। तो यहाँ से आपके देखिएगा, इतना जरूर क्लियर याद रखिएगा, रासायनिक नाम और कमी से रोग। विटामिन बी वन थायमिन कमी से रोग होता है बेरी बेरी। बी टू राइबोफ्लेविन कमी से रोग होता है क्लोसिस। विटामिन बी थ्री नियासिन कमी से रोग होता है पेलाग्रा। विटामिन बी फाइव कमी से रोग होता है चर्म रोग, बाल सफ़ेद होना, अत्यधिक तनाव, टेंशन लेना। बी सिक्स पायरिडॉक्सिन एनीमिया रोग होता है, शरीर में ऐंठन आने लगती है। विटामिन बी बारह रक्त क्षीणता होने लगती है, तंत्रिका तंत्र में गड़बड़ी होने लगती है। तीन और है आपके विटामिन बी सेवन रासायनिक नाम होता है बायोटीन। यकृत, मांस, अंडा, ईस्ट, मेवा, अखरोट, केला, मूंगफली, सब्जियां, चॉकलेट, ये सभी खाइए। चर्म रोग, बालों का झड़ना। अभी हमने आपको बताया था बाल सफ़ेद होना, विटामिन बी फाइव की कमी से बाल सफ़ेद होते हैं, जबकि बी सेवन की कमी से बाल झड़ने लगते हैं, जो दो मुँहे बाल हो जाते हैं। क्लियर हुआ। फोलिक अम्ल विटामिन बी नाइन है आपका, ये विटामिन बी नाइन फोलिक अम्ल। यकृत, ईस्ट, सोयाबीन, हरी पत्तेदार सब्जियां, फलियां, ब्रोकली, गोभी और सतावर। रुधिर की कमी, वृद्धि का अवरोध होना। विटामिन सी एस्कॉर्बिक अम्ल, विटामिन सी एस्कॉर्बिक अम्ल सभी खट्टे फल आ जाएंगे जितने भी आपके सिट्रिक अम्ल जिनमें पाया जाता है। देखिएगा साधारण फलों में एसिटिक अम्ल होता है, जबकि सभी खट्टे फलों में साइट्रिक या सिट्रिक अम्ल होता है। तो नींबू वंश के खट्टे फल, टमाटर, पपीता, आलू, अमरूद, ब्रोकली, कीवी, स्ट्रॉबेरी, पालक प्रमुख रूप से आएगा आपके नींबू वंश के जितने भी खट्टे फल होते हैं, सिट्रिक अम्ल जिनमें पाया जाता है, और विशेष रूप से आंवला। स्कर्वी रोग, देखिए स्कर्वी या पायरिया आपका रोग होता है जो मुंह या मसूड़े से संबंधित रोग होता है। ये एक मसूड़ों से संबंधित पायरिया स्कर्वी एक साधारण रोग है वर्तमान में, किंतु जब विटामिन की खोज नहीं की गई थी तब एक बहुत ही भयानक रोग हुआ करता था, क्योंकि व्यक्तियों के मसूड़े में प्रॉब्लम है, वो व्यक्ति कुछ खाना को ग्रहण नहीं कर पा रहा है। जब व्यक्ति खाना नहीं खा पाएगा तो दिन ब दिन उसकी हालत गिर जाएगी, डाउन होती चली जाएगी और व्यक्ति की डेथ हो जाएगी। अर्थात हमको ये पता चलता है कि यदि हमको पता है इस रोग का कारण क्या है, किसी रोग का पता चल जाए कि इस रोग का कारण क्या है और इस रोग को कैसे समाप्त किया जा सकता है, हम वही चीज़ उस बॉडी को दे करके रोग को समाप्त कर सकते हैं। अर्थात यदि हमको ये पता चल गया है पायरिया स्कर्वी विटामिन सी ना होने पर रोग बन रहा है, यदि हम शरीर में विटामिन सी की पर्याप्त मात्रा देते हैं तो स्कर्वी या पायरिया समाप्त हो जाएगा। उसी प्रकार से आपके कई सारे रोग होते हैं जिनमें विटामिन का जब पता चलता है तो रोग भी स्वतः ही समाप्त हो जाते हैं। इसी कारण सन 1911 में विटामिन की खोज फंक के द्वारा की गई। कुछ आपके प्रमुख विटामिनों में यदि आप देखोगे तो फंक ने विटामिन की खोज की थी, जो आपको वैज्ञानिक यहाँ पर दिख रहे होंगे, फंक ने विटामिन की खोज की है। विटामिन ए की मैकुलम ने की है, विटामिन बी की खोज भी मैकुलम ने की है, विटामिन सी की खोज यूजोल्ट होलकट ने की है। देखिएगा होलकट, इसमें सी आ रहा है आपका, कट में सी, तो विटामिन सी की खोज की है होलकट ने, विटामिन डी की की है हॉपकिंस ने। याद रखिएगा विटामिन की खोज फंक ने, vitamin A McCullum, vitamin B McCullum, vitamin C Holkar और विटामिन डी हॉपकिंस। तो आपको समझ आया होगा कि हमने किस प्रकार से इन प्रश्नों को जाना है, यहाँ से आपके किस प्रकार से प्रश्न बनते हैं और कैसे सोल्व किया जाता है और प्रश्नों की लैंग्वेज क्या आती है, उनको हम अध्ययन करने के लिए कुछ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चनों को भी यहाँ पर पढ़ेंगे। तो जुड़े रहें अंत तक। हम अब बढ़ते हैं प्रीवियस ईयर के कुछ प्रश्नों की ओर। तो पहला प्रश्न है आपके सामने, रुधिर स्कंदन निम्न में से किस प्रोटीन के द्वारा होता है? रुधिर स्कंदन का तात्पर्य होता है रक्त का थक्का। रक्त का थक्का जमाने के लिए अभी हमने आपको बताया था तीन प्रमुख चीज़ें होती हैं, विटामिन भी होता है, प्रोटीन भी होती है और आपकी कोशिका भी होती है। क्लियर हुआ? यदि विटामिन की बात करेंगे तो विटामिन में तो हमको मिलेगा के, विटामिन के रक्त का थक्का जमाता है। विटामिन के का रासायनिक नाम होता है फिलोक्विनोन। विटामिन के का सर्वोत्तम स्रोत होता है आपका टमाटर, और टमाटर का लाल रंग होता है लाइकोपिन के कारण। क्लियर हुआ? यदि हम कोशिका की बात करें तो कोशिका में आती है प्लेटलेट्स या रक्त बिंबाणु। अब रक्त बिंबाणु या कोशिका होती है जो रक्त में उपस्थित होती है। रक्त के दो भाग होते हैं आपके, तरल भाग प्लाज्मा और एक होती है आपकी रक्त कोशिकाएं। हम उनको रक्त कोशिकाएं ना कहकर रक्त कणिकाएं कहें तो ज़्यादा अच्छा होगा। कोशिकाओं और कणिकाओं में केवल इतना ही अंतर होता है, कोशिकाएं गति नहीं करती जबकि कणिकाएं गति करती है। फॉर एग्जाम्पल, यकृत छोटी छोटी कोशिकाओं से ही बना होगा, कोशिकाओं से बना होगा। यकृत एक स्थान पर स्थित है या स्थिर है, ऐसा तो नहीं यकृत एक दिन आपके पेट में, एक दिन हाथ में आ जाएगा, दूसरे दिन पैर में आ जाएगा, एक दिन सर में आ जाएगा। होता है क्या? यकृत अपनी पोजीशन पर फिक्स है। क्लियर हुआ? तो कोशिकाओं से बना हुआ जो सदस्य परिवार रहता है वो एक स्थान पर स्थिर रहता है, अर्थात तो कोशिका स्थिर रहती है जबकि कणिकाएं आपकी गति करती हैं। अब कणिकाएं क्या होती है? तो आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स, ये सभी क्या आपकी रक्त की कणिकाएं हैं। रक्त पूरे शरीर में घूमता है। हमने इससे पहले वाली क्लास में आपको बताया भी था, हड्डियाँ, जो हड्डी बाहर से कठोर हो जाती अंदर से सॉफ्ट रहती है, समझ रहे हो, उसे मज्जा, अस्थि मज्जा कहते हैं हम, अस्थि मज्जा कहते हैं बोन मेरो। वहीं पर आपके रक्त का निर्माण होता है। RBC, WBC, platelets, red blood cells, white blood cells और आपकी प्लेटलेट्स अर्थात रक्त बिंबाणु। तो रक्त बिंबाणु का वहाँ पर निर्माण होता है और वही रक्त बिंबाणु क्या करता है, कोशिका के रूप में रक्त का थक्का जमाने में सहायता करता है। क्लियर हुआ? कोशिका में रक्त बिंबाणु विटामिन में हुआ विटामिन के। अब अभी हमने देखा था रक्त के दो भाग, तरल भाग और आपका रक्त कोशिकाएं, रक्त कणिकाएं। अब देखिएगा तरल भाग जो प्लाज्मा होता है, प्लाज्मा लगभग आपका नब्बे परसेंट रहता है। तरल भाग प्लाज्मा नब्बे परसेंट रहता है, दस परसेंट रक्त कोशिकाएं होती है, उसमें भी आरबीसी की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है। आरबीसी का रंग लाल होता है, इसी कारण रक्त आपका लाल दिखता है। हीमोग्लोबिन जरा देखिएगा, प्लाज्मा सबसे ज़्यादा होता है, नब्बे परसेंट होता है। प्लाज्मा में आपकी कोशिकाएं होती हैं, कोशिका सॉरी आपके जो अच्छी चीज़ें जितनी भी होती है, जो हम क्या करते हैं छोटी आंत से पचे हुए भोजन का अवशोषण करते हैं, जितने भी पोषक पदार्थ हैं वो सब प्लाज्मा में होती हैं। तो प्लाज्मा में ही एक प्रोटीन पाई जाती है जिसका नाम है फाइब्रिनोजेन, ऑप्शन नंबर बी। तो सुनिएगा जरा, रक्त के तरल भाग प्लाज्मा में उपस्थित एक प्रोटीन है आपकी फाइब्रिनोजेन। ये प्रोटीन क्या करती है, रक्त का थक्का जमाने का काम करती है। यदि इसी प्रोटीन को हम रक्त के भाग प्लाज्मा से निकाल दें तो शेष भाग क्या कहलाता है, सीरम। बनने वाला प्रश्न है, पूछा गया प्रश्न है, छाप ले अपनी कॉपी किताबों पे, याद रखें। प्रोटीन यदि पूछा जाता है तो फाइब्रिनोजेन, विटामिन पूछा जाता है तो विटामिन के, और कोशिका पूछा जाता है तो रक्त बिंबाणु। याद रखें, साइंस विद शिवम सर, जुड़े रहें हमारे साथ, हम आपको साइंस में एक स्टार बना देंगे। याद रखिएगा, स्टार बना देंगे। आप साइंस के सभी प्रश्नों को इतनी आसानी से हल कर सकेंगे, केवल हमारे साथ जुड़े रहें। हम आपके लिए साइंस के अब डेली एक वीडियो लाएंगे, उस वीडियो में हम प्रश्न की तह तक जाएंगे और जितना हो सकेगा उन सभी प्रश्नों को हल करने का प्रयास करेंगे। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग फैलता है? तो विटामिन ए की कमी से फैलने वाला रोग है आपका ऑप्शन नंबर बी, रिकेट्स। अभी जैसा कि हमने पूरा पढ़ा था, विटामिन ए का रासायनिक नाम होता है रेटिनोल, कमी से रोग होता है रतौंधी या जीरोप्थेल्मिया, और इसको दूर करने के लिए आप प्रमुख रूप से नारंगी गाजर को ग्रहण कर सकते हो। तो विटामिन ए का प्रमुख स्रोत क्या आपका नारंगी गाजर, और कमी से रोग होता है रतौंधी। यदि हम बी थ्री की बात करें तो बी थ्री की कमी से होता है आपका पेलाग्रा, विटामिन बी वन की कमी से होता है आपका बेरी बेरी, और विटामिन डी की कमी से होता है रिकेट्स। बच्चों में होता है रिकेट्स, बड़ों में होता है ओस्टियोमलेशिया। क्लियर हुआ?
अगला प्रश्न, गाजर निम्न में से किस विटामिन का संपन्न स्रोत है? अभी हमने देखा गाजर में प्रमुख रूप से नारंगी गाजर विटामिन ए का स्रोत होता है। यदि आप नहीं ग्रहण करते हो या कमी हो जाती है विटामिन ए की तो आप में रतौंधी या जीरोप्थैल्मिया आंखों से संबंधित रोग बन जाता है। विटामिन सी का रासायनिक नाम होता है एस्कॉर्बिक अम्ल। विटामिन ई का रासायनिक नाम होता है टोकोफेरोल या अल्फा टोकोफेरोल। विटामिन डी का रासायनिक नाम होता है कैल्सीफेरोल। विटामिन डी की कमी से बच्चों में कौन सा रोग तो होता है? तो आंसर होगा आपका option number C rickets. Sorry, हाँ सही है, विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग है, रोग है रिकेट्स। बच्चों में रिकेट्स होता है, बड़ों में ओस्टियोमलेशिया होता है। विटामिन डी आपको सूर्य के प्रकाश में उपस्थित अल्ट्रावायलेट किरणों से मिलता है। देखिए सूर्य के प्रकाश का रंग सफ़ेद होता है, इसी सफ़ेद रंग को जब स्पेक्ट्रम या प्रिज्म के थ्रू गुजारते हो तो यही सफ़ेद रंग सात रंगों में डिवाइड हो जाता है, जैसे हम बेजानी, बेजानी, हापी, नाला, ये सात रंग जो हैं आपके, इनके नाम से जाना जाता है। क्लियर हुआ? बेरी बेरी बी की कमी से होता है, पेलाग्रा बी थ्री की कमी से होता है और स्कर्वी आपका सी की कमी से होता है। किस विटामिन को अपनी सक्रियता के लिए कोबाल्ट की आवश्यकता होती है? तो कोबाल्ट धातु उपस्थित एकमात्र विटामिन है आपका option number A, vitamin B बारह। विटामिन बी बारह जल में घुलनशील विटामिन होता है, साइनोकोबालामिन रासायनिक नाम होता है। जल में घोलने पर ऐसा विटामिन है जो गुलाबी रंग देता है और कोबाल्ट धातु की इसमें उपस्थिति होती है। विटामिन ई विशेषता किसके लिए महत्वपूर्ण है? तो आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, उपकला एपिथेलियम ऊतकों के सामान्य स्वास्थ्य के लिए। विटामिन बी टू का अन्य नाम क्या है? तो विटामिन डू का बी टू का अन्य नाम है riboflavin. Vitamin B one thiamine, B two riboflavin. Haemoglobin रक्त में उपस्थित एक रंजक होता है। देखिए हीमोग्लोबिन में हिम नामक रंजक रहता है। हिम नामक रंजक वास्तव में लोह पदार्थ ही है। हमारे मानव शरीर को लोह की मात्रा पालक तथा सेवफल से मिलती है। सबसे ज़्यादा मिलता है लोहा पालक से और दूसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा मिलता है सेवफल से। यदि आपने पालक को धोया हो तो धोने के बाद आयरन जैसा रंग हो जाता है पानी का। उसी प्रकार से सेवफल को काटने के पंद्रह मिनट बाद देखिएगा सेवफल पर ऊपर एक आयरन की एक परत जम जाती है। तो कारण क्या होता है, सेवफल में और पालक में अत्यधिक मात्रा में लोहा होता है। यही लोहा हिम या हीमोग्लोबिन रंजक के रूप में हमारे मानव शरीर को मिलता है। यही हीमोग्लोबिन जाकर के आरबीसी की सतह पर बैठता है। आरबीसी की संरचना एक प्लेटनुमा होती है। उस प्लेटनुमा संरचना के ऊपर आरबीसी के ऊपर हीमोग्लोबिन जाकर बैठता है और हीमोग्लोबिन आरबीसी का रंग लाल कर देता है। आरबीसी की मात्रा रक्त कणिकाओं में सबसे ज़्यादा होती है। आरबीसी की मात्रा रक्त कणिकाओं में सबसे ज़्यादा होती है, जिसके कारण क्या होता है आपका रक्त का रंग लाल होता है। देखिए एक प्रश्न, अभी हमने एक प्रश्न में आपको प्लाज्मा बताया था, रक्त का तरल भाग प्लाज्मा, जिसकी मात्रा शायद हमने आपको नब्बे परसेंट बता दी थी। माफ़ कीजिएगा, प्लाज्मा की मात्रा नब्बे परसेंट नहीं होती है, रक्त कणिकाओं के अंदर आरबीसी की मात्रा नब्बे परसेंट होती है, शायद हमने वहाँ पर बताया था। तो याद रखें प्लाज्मा की मात्रा नब्बे परसेंट नहीं होती है, प्लाज्मा की मात्रा होती है आपकी पचपन परसेंट और रक्त कणिकाओं की मात्रा होती है फोर्टी फाइव परसेंट। ठीक है, इस फोर्टी फाइव परसेंट रक्त कणिकाओं में आरबीसी की मात्रा कितनी होती है आपकी नब्बे परसेंट होती है। क्लियर हुआ? यदि वहाँ पर आप मिस्टेक हो गई हो तो आप उसको क्लियर कर लीजिएगा। प्लाज्मा की मात्रा पचपन परसेंट है, रक्त कोशिकाओं या रक्त कणिकाओं की मात्रा पैंतालीस परसेंट है, जिसमें आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स है, और इसी में आरबीसी की सबसे ज़्यादा मात्रा कितनी है, नब्बे परसेंट है। अगला प्रश्न, विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग रिकेट्स में शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो विटामिन डी की कमी से होने वाले रोग में अस्थि अर्थात हड्डी प्रभावित हो जाती है। हड्डियों की यदि आप संख्या देखोगे, सामान्य वयस्क पर्सन में दो सौ छः होती है, नवजात शिशु में दो सौ सत्तर होती है, जबकि एक भ्रूण में तीन सौ हड्डियां होती है। हड्डियों को मजबूत करने का काम कैल्शियम और फास्फोरस करता है। कैल्शियम फास्फोरस कैल्शियम फास्फेट में बदल जाता है। क्लियर हुआ? कोलेजन प्रोटीन सबसे अति महत्वपूर्ण यानी तीस परसेंट काम होता है हड्डियों को इसको निर्मित करने में। ठीक है, मानव शरीर में संक्रमण को रोकने में मदद करने वाला विटामिन कौन सा है? तो option number A, vitamin A. रतौंधी रोग होता है, जीरोफिथेल्मिया, रासायनिक नाम है रेटिनोल। विटामिन बी सिक्स की कमी से, बी सिक्स का रासायनिक नाम होता है आपका पायरिडॉक्सिन। क्लियर हुआ? रक्त क्षीणता या एनीमिया, चर्म रोग या पेशीय ऐंठन, अभी हमने बताया था ये सभी रोग होते हैं, अर्थात आंसर क्या होगा, अरक्तता। विटामिन बी सिक्स की कमी से आंसर क्या होगा, अरक्तता। सही मिलान कीजिए, तो एक बार मिलान करना है इनका रासायनिक नाम से। विटामिन ए का रासायनिक नाम जैसा कि आपको दिख रहा है थायमिन होगा। विटामिन बी टू का राइबोफ्लेविन ये वाला होगा आपका। विटामिन बी सिक्स पायरिडॉक्सिन ऊपर जाएगा आपका। क्लियर हुआ? विटामिन बी बारह साइनोकोबालामिन ये बनेगी आपकी। तो पहले का फोर्थ होगा, तो इसमें देख लीजिए शायद ऑप्शन नंबर ए यहाँ पहले का फोर्थ बन रहा है, सेकंड का फर्स्ट बन रहा है, हाँ ऑप्शन नंबर आपका ए होगा। विटामिन ए का रासायनिक नाम सॉरी बी वन का होगा थायमिन, बी टू का होगा आपका पायरिडॉक्सिन, बी सिक्स का होगा सॉरी बी सिक्स का पायरिडॉक्सिन, बी टू का राइबोफ्लेविन और बी बारह का साइनोकोबालामिन। साइनोकोबालामिन में कोबाल्ट धातु पाई जाती है, जल में घुलने पर गुलाबी रंग देता है। जबकि बी सेवन का होता है बायोटीन, बी नाइन का होता है फोलिक अम्ल और बी फाइव का होता है पेंटोथेनिक, बी थ्री का होता है नियासिन। विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग, तो विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग है आपका रतौंधी। तंबाकू में कौन सा पदार्थ होता है? तो तंबाकू में ऑप्शन नंबर ए निकोटिन होता है।
अरक्तता में निम्न में से किसकी कमी हो जाती है? तो अरक्तता में हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है। अभी आपको बताया था हीमोग्लोबिन एक रंजक होता है जिसके कारण रक्त का रंग लाल होता है। लोह की कमी से शरीर में कौन सा रोग होता है? देखिएगा, लोह की कमी से होने वाला प्रमुख रोग तो होता है आपका क्या? अरक्तता, एनीमिया, ये सारे रोग होते हैं, लेकिन ऑप्शन में आपको नहीं दिख रहा है। अब क्या होता है, हमको तह तक जाना है कि ऑप्शन को आखिर पढ़ना कैसे होता है। क्वेश्चन को पढ़ने पर आंसर कुछ और आ रहा है, लेकिन ऑप्शन को जब देखते हैं तो वो आंसर हमको नहीं मिलता है। ऑप्शन को क्लिक करते हैं, पोलियो। पोलियो नहीं होना चाहिए, पोलियो रे, पोलियो वायरस होता है। एक बूंद जिंदगी की, अमिताभ बच्चन ब्रांड एम्बेसडर है। इसका भी विटामिन सी की कमी से होता है पायरिया, ये भी नहीं होगा आपका। रिकेट्स विटामिन डी की कमी से होता है बच्चों में, बड़ों में होता है ऑस्टियोमलेशिया, ये भी नहीं होगा। अब बचता है हमारे पास ग्वाइटर। ग्वाइटर या घेंगा, ग्वाइटर या घेंगा किससे संबंधित रोग होता है? तो आप बोलोगे सर ये तो गले से संबंधित रोग होता है। गले में आपकी दो अंतःस्रावी ग्रंथि होती है, थायराइड और पैराथायराइड। मानव शरीर की सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि भी कौन सी आपकी थायराइड है। क्लियर हुआ? <coughs> मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है यकृत। मानव शरीर की सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि होती है थायराइड ग्रंथि। क्लियर हुआ? और मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि तथा एकमात्र मिश्रित ग्रंथि होती है आपकी अग्नाशय। तो गले में ग्वाइटर या घेंगा रोग हो जाता है और गले में आपकी दो ग्रंथियां होती हैं, थायराइड ग्रंथि और पैराथायराइड ग्रंथि। थायराइड ग्रंथि आगे यानी कि फ्रंट साइड में रहती है और बैक साइड में रहती है आपकी पैराथायराइड ग्रंथि। थायराइड ग्रंथि आयोडीन से संबंधित होती है। यदि आप में आयोडीन की मात्रा कम ज़्यादा हो जाती है तो घेंगा या ग्वाइटर रोग हो जाता है। ये प्रत्यक्ष रूप से प्रभाव पड़ता है, आयोडीन का प्रत्यक्ष रूप से प्रभाव पड़ता है ग्वाइटर या घेंगा रोग पर। लेकिन प्रत्यक्ष रूप से न देखकर यदि हम अप्रत्यक्ष रूप से देखें तो प्रभाव पड़ता है लोहे का। अर्थात लोहे की कमी से ग्वाइटर या घेंगा रोग भी होता है। वो कब होगा? अप्रत्यक्ष रूप से, इनडायरेक्ट रूप से। और डायरेक्ट रूप से किसका प्रभाव पड़ता है? आयोडीन का। तो डायरेक्ट रूप में यदि पूछा जाता है घेंगा रोग होता है आयोडीन की कमी से, और इनडायरेक्ट रूप से लोहे की कमी से होता है ग्वाइटर या घेंगा रोग, गले से संबंधित बीमारी होती है। अगला प्रश्न, छिली हुई सब्जियों को धोने से कौन सा विटामिन निकल जाता है? तो अभी हमने आपको बताया था वसा में घुलनशील तथा जल में घुलनशील दो प्रकार के विटामिन होते हैं। वसा में घुलनशील विटामिन होता है कीड़ा, के ई डी ए, जबकि जल में घुलनशील विटामिन होते हैं विटामिन बी और विटामिन सी। अब विटामिन बी और सी विटामिन को यदि आप जल में घोलोगे तो क्या होगा? उनमें से विटामिन निकल जाएगा। ऑप्शन में हमको बी तो दिख नहीं रहा है, आंसर क्या होगा आपका?
Vitamin C, option number B vitamin C. Ascorbic अम्ल रासायनिक नाम होता है, स्कर्वी या पायरिया कमी से रोग होता है। सभी खट्टे फल सिट्रिक अम्ल वाले और साथ में आंवला इसका प्रमुख स्रोत होता है। देखिए सब्जियों को छीलने के बाद यदि आप धोते हो तो विटामिन सी निकल जाता है और यदि आप चावल को बार बार धोते हो तो विटामिन बी निकल जाता है। दोनों प्रश्नों को छाप लीजिए, अति महत्वपूर्ण है। चावल को बार बार धोने से विटामिन बी निकलता है, जबकि छिली हुई सब्जियों को धोने से विटामिन सी निकलता है। आयरन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो आयरन की कमी से होता है ऑप्शन नंबर बी अरक्तता। जितने भी विद्यार्थी हैं सभी एक बार दबा करके शेयर कर दीजिए अपने GS PARIVAR को। GS PARIVAR हम सबका परिवार है, आपका अपना परिवार है GS PARIVAR. विटामिन सी और किस नाम से जाना जाता है? तो अभी हमने देखा था विटामिन सी को एस्कॉर्बिक एसिड, जो कि उसका रासायनिक नाम होता है। मिलान कीजिए, तो इस प्रश्न को भी हम मिलान करते हैं। एस्कॉर्बिक एसिड विटामिन सी का अभी हमने देखा स्रोत होता है। क्लोरोफिल ये एक पिगमेंट होता है प्रकाश संश्लेषण क्रिया के लिए, क्लोरोफिल के कारण पत्तियों का हरा रंग होता है। कैरोटीनॉइड ये एक शामक होता है, जबकि सुपर ऑक्स ऑक्साइड डिस्ट्रीब्यूट एक एंजाइम होता है। तो देख लीजिए पहले का फोर्थ होगा, सभी में फोर्थ ही है। इसके बाद होगा सेकंड का ए, बी का वन होगा, तो इन दोनों में से कुछ होगा। सी का टू होगा, सी का टू होगा, शायद यही वाला होगा, हाँ देख लीजिएगा। और आप बाकी हमने मिला दिया है और ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर होगा। देखिए बे धातु कौन सी है जो विटामिन बी बारह की एक घटक के रूप में काम करती है? तो विटामिन बी बारह में कोबाल्ट धातु पाई जाती है। देखिएगा मित्रों, हम आपके लिए अच्छे से अच्छा लाने का प्रयास करते हैं, फिर भी यदि बाय मिस्टेक कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम आ जाती है तो वहाँ पर आप थोड़ा सा धैर्य रखें, क्योंकि ये टेक्निकल चीज़ें होती है जिसमें हम भी कुछ नहीं कर सकते। तो वहाँ पर आप धैर्य रखें और हमारा सपोर्ट करें। हम आपके लिए जितना अच्छा हो सकता है उन सब का प्रयास करते हैं, फिर भी यदि कोई टेक्निकल एरर आ जाती है तो वहाँ पर आप धैर्य रखें, सब्र रखें और वीडियो को अंत तक देखिएगा। विटामिन बी टू का अन्य नाम क्या है? तो बी टू का अन्य नाम होता है राइबोफ्लेविन और बी वन का होता है थायमिन। विटामिन डी की कमी से होने वाला रिकेट्स रोग अस्थि से संबंधित होता है। विटामिन डी की कमी से बच्चों में कौन सा रोग होता है? तो बच्चों में रिकेट्स होता है, बड़ों में ओस्टियोमलेशिया होता है। विटामिन ई विशेषता, ये शायद हमने कर ली है। विटामिन स्कर्वी रोग, स्कर्वी रोग किसकी कमी से होता है? विटामिन सी की कमी से होता है। किस विटामिन को अपनी सक्रियता के लिए कोबाल्ट धातु की आवश्यकता होती है? तो option number A vitamin B बारह। ये बार बार रिपीट हुए हैं, याद रखिएगा, हम नहीं रिपीट कर रहे हैं बल्कि परीक्षा में रिपीट हुए हैं प्रश्न। इस कारण उस विटामिन का नाम बताइए जो किसी भी मांसाहारी भोजन में नहीं मिलता है। तो इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। देखिएगा कमेंट बॉक्स खाली नहीं रहना चाहिए, सभी विद्यार्थियों के आंसर जरूर आना चाहिए। उस विटामिन का नाम बताइए जो किसी भी मांसाहारी भोजन में नहीं मिलता है।
विटामिन सी का तो option number A scurvy. Vitamin B बारह में कोबाल्ट की मौजूदगी को सर्वप्रथम किसने सिद्ध किया था, कैसे सिद्ध किया था? तो ऑप्शन नंबर बी होगा, सोडियम नाइट्रोपोसाइड परीक्षण के द्वारा सिद्ध किया गया था। विटामिन बी बारह का रासायनिक नाम होता है साइनोकोबालामिन। कोबाल्ट धातु होती है, जल में घुलने पर गुलाबी रंग देता है। स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो option number A, option number C, vitamin C की कमी से होता है स्कर्वी या पायरिया। स्कर्वी को दूर करने के लिए, विटामिन सी की कमी को पूर्ति करने के लिए आंवला लीजिए आप। विटामिन ए का रासायनिक नाम होता है रेटिनोल, के का होता है फिलोक्विनोन, विटामिन बी बारह का होता है साइनोकोबालामिन। विटामिन सी का सर्वोत्तम स्रोत क्या है? तो सिट्रिक फल, ऑप्शन नंबर डी होगा, सभी खट्टे फल। कौन सा विटामिन हमारे शरीर में सबसे अधिक तीव्रता से बनता है? तो ऑप्शन नंबर, हाँ जी, इसका आंसर भी आप हमें कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। तो आपको दो प्रश्न दे करके जा रहे हैं हम, इसका आंसर भी आप हमें कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। तो देखिए मित्रों, ये आपके कुछ प्रीवियस ईयर के प्रश्न थे जिनको हमने आसानी से हल किया। तो आप सभी विद्यार्थी GS PARIVAR के साथ जुड़े रहें। GS PARIVAR आपका अपना परिवार है, ये परिवार हर विद्यार्थी तक पहुंचना चाहिए। हमारा एम बी है free for all, education to all. हर वह विद्यार्थी जो कोरोना महामारी में नहीं पढ़ पा रहा है या पैसों की समस्या, फाइनेंशियल प्रॉब्लम के कारण क्लासेस नहीं ले पाता है ऑनलाइन, ऑफलाइन या ऑनलाइन जो पेड क्लासेस होती हैं, उन सभी विद्यार्थियों तक फ्री में एजुकेशन चैनल को पहुंचाना है। हम वीकली करंट, हम डेली करंट अफेयर्स को लेकर आए थे, आपके कहने पर हमने वीकली चालू किया, आपके कहने पर हम एमपी करंट अफेयर्स लेके आए, आपके कहने पर हम SCIENCE लेकर आए। याद रखें विद्यार्थियों, ये चैनल आपका चैनल है। आप कमेंट बॉक्स में जो भी यहाँ पर सुझाव देंगे उन सुझावों पर हम पाँच से छः दिनों के अंदर काम करेंगे और आपके सामने रिजल्ट ला करके देंगे। यदि आप चाहते हैं कि कोई नई क्लासेस चालू की जाएं तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो धन्यवाद मित्रों, इसी आशा और उम्मीद के साथ हम फिर मिलेंगे। तो ये आपका अपना परिवार, इसमें हम जाते जाते एक थॉट पढ़ लेते हैं, तो सुनिएगा ज़रा। जल्दी मिलने वाली चीज़ें ज़्यादा दिनों तक नहीं चलती। सुनिएगा ज़रा, जल्दी मिलने वाली चीज़ें ज़्यादा दिनों तक नहीं चलती और जो ज़्यादा दिनों तक चलती है वह शीघ्र नहीं मिलती। हमने भी प्रयास किया है, हम आपके लिए प्रयास कर रहे हैं। इस लॉकडाउन की समस्या में हम आपके लिए दिन रात लगे रहते हैं। आखिर बच्चों का किस प्रकार से हम सहयोग कर सकें, बच्चों को किस प्रकार से हम एजुकेशन मटेरियल दे सकें। देखिए, हम धीरे चल रहे हैं, आप चलें, रुकना मना है। कछुआ जीता था, खरगोश हारा था। कारण क्या था? कछुआ रुका नहीं, थमने पर तो पानी भी गंदा हो जाता है। आपने देखा होगा जो पानी थमा हुआ होता है उसमें कीड़े पड़ जाते हैं, लेकिन नदी का पानी कभी मेला नहीं होता, नदी एक धारा के साथ बहती रहती है। तो हम धीरे चलें, लेकिन हमको चलते रहना है। और GS PARIVAR अपना परिवार, आप सबका परिवार कर हर एग्ज़ाम फतेह। तो इसी और आशा उम, तो इसी आशा और उम्मीद के साथ हम मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद मित्रों, मैं शिवम सुमन अगले वीडियो में आपके साथ SCIENCE में।